Hello my dear friends, once again welcome back to my YouTube channel. And my dear, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया है कि आज के इस सेशन में हम सामान्य हिंदी के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को देखने वाले हैं और ये वही प्रश्न हैं जो हमारे बीते कुछ वर्षों से हर बार पूछे जा रहे हैं, जिसमें आपका जनरल हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। तो ज़्यादा देर न करते हुए आइए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, पंकज में कौन सा समास है? तो यहाँ पे आपको कई ऑप्शन भी दिए हैं, जैसे कर्मधारय, द्विगु, बहुव्रीहि या द्वंद्व। तो हमारा आंसर क्या होगा, उत्तर सी बहुव्रीहि समास है इसमें आपका। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं my dear. तो नेक्स्ट हमारा क्या है, अयोगवाह कहा जाता है, किसे कहा जाता है? संयुक्त व्यंजन को, अनुस्वार एवं विसर्ग को, अल्पप्राण को या महाप्राण को। तो किसे कहते हैं? तो यह उत्तर होगा हमारा बी। किसे कहते हैं? अनुस्वार एवं विसर्ग को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अयोगवाह। नेक्स्ट हमारा है, एक और अजगर लखी एक और मृगराय, विकल बटोही बिच ही पड़ियो मूर्छा खाए। इन पंक्तियों में प्रयुक्त रस है, कौन सा रस है इसमें? तो आपको ऑप्शन दिया है भयानक रस, वीर रस, करुण रस, रौद्र रस। तो कौन सा आंसर है? ए, भयानक रस। नेक्स्ट हमारा है, से विभक्ति में निम्न में से किस कारक के लिए प्रयुक्त होता है? संप्रदान, कर्म, करण, कर्ता। तो आपने पढ़ा होगा कर्ता ने कर्म को करण से। तो यहाँ पे आपका उत्तर क्या होगा? सी, करण से। नेक्स्ट आप देख पा रहे हैं, उसने नहाकर भोजन किया। इस वाक्य में नहाकर निम्नलिखित में से किस क्रिया का उदाहरण है? कौन सी क्रिया है ये आपको बताना है। तो कौन सी? द्विकर्मक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, संयुक्त क्रिया। तो उत्तर सी पूर्वकालिक क्रिया है। नेक्स्ट आप लोग देख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्या है आपका, सूफी संतों की शैली है। कैसी शैली है? गजल की, मसनवी, तर्जुमा या मर्सिया। तो इनकी शैली क्या है आप कमेंट करके बताइएगा। उत्तर होगा आपका बी मसनवी। नेक्स्ट है my dear, आप देख पा रहे होंगे क्या है, गुड़िया भीतर गुड़िया के रचनाकार हैं प्रभा खेतान, मैत्रेयी पुष्पा, उषा प्रियवंदा या कृष्णा सोबती। तो इसका सही आंसर क्या होगा? उत्तर बी मैत्रेयी पुष्पा जी हैं। नेक्स्ट आप देख पा रहे होंगे, सौ अजान एक सुजान के रचनाकार का नाम है बालमुकुंद गुप्त, बालकृष्ण भट्ट, सरदार पूर्ण सिंह या बद्री नारायण चौधरी। तो ये आपको बताना है और इसका सही आंसर होगा उत्तर बी बालकृष्ण भट्ट जी हैं। नेक्स्ट आप देखिएगा तो नेक्स्ट आपको क्या है, गोस्वामी तुलसीदास का निधन वाराणसी के किस घाट पर हुआ था? तो राम घाट, अस्सी घाट, मणिकर्णिका घाट या दशाश्वमेध घाट। तो ये इसका सही आंसर क्या होगा आपका? उत्तर बी अस्सी घाट में हुआ था। नेक्स्ट आपका है भक्तमाल के रचनाकार हैं। नेक्स्ट क्या है? भक्तमाल के रचनाकार हैं। कौन है? विष्णुदास जी, केशव दास जी, सुंदर दास जी या नाभा दास जी? सभी दास जी ही हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा? उत्तर डी नाभा दास जी हैं। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कौन सा वाक्य शुद्ध है? कौन सा? तो गलियों को चौड़ा करना, परशुराम के क्रोध आदमी ने छात्रियों को जला दिया, वृक्षों पर कोयला कूक रही है, सॉरी कोयला नहीं कोयल है, खेतों में लंबे लंबे घास उग आए हैं। तो इसमें जो सबसे शुद्ध वाक्य है कौन सा? ए वाला है, गलियों को चौड़ा करना। नेक्स्ट आप देख पा रहे होंगे विद्यार्थी में कौन सी संधि है? विद्यार्थी जो है उसमें कौन संधि? गुण, वृद्ध और संधि, दीर्घ संधि। तो इसका जो सही जवाब है वो क्या है? दीर्घ संधि है। विद्यार्थी में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि। नेक्स्ट है आपका कानन का पर्यायवाची शब्द है। कानन वन के लिए, विहीप के लिए, इनमें से कोई नहीं या पुष्प। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? उत्तर ए वन। वन को ही कानन भी बोला जाता है। नेक्स्ट आपका है वाक्य विग्रह का अर्थ है। वाक्य विग्रह क्या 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 अर्थ है? वाक्य खंडों को अलग अलग करके उनका संबंध बताना, वाक्य रचना करना या संधि और समास बताना या शब्दों को जोड़ना। तो इसका जो सही जवाब होगा वो आपका क्या होगा? उत्तर ए, वाक्य खंडों को अलग अलग करके उनका संबंध बताना ही क्या कहलाता है? वाक्य विग्रह कहलाता है। नेक्स्ट आपका है बिनु पग चले सुनय बिनु काना, बिनु पग चले सुनय बिनु काना, कर बिनु कर्म कर विधि नाना। इन पंक्तियों में प्रयुक्त अलंकार है। कौन सा अलंकार है? असंगति अलंकार, विशोक्ति अलंकार, दृष्टांत अलंकार, विभावना। तो कौन सा अलंकार है? विभावना अलंकार है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट आपका है निम्नलिखित में वाचन शिक्षण की विधि नहीं है। व्याख्या विधि, अनुध्वनि विधि, सामवेद पाठ विधि, ध्वनि साम्य विधि। तो इसका सही जवाब क्या होगा? उत्तर ए होगा, व्याख्या विधि। नेक्स्ट आप देख पा रहे हैं निम्नलिखित में अभी निम्नलिखित में अभिवृत्याम वित्यात्मक उद्देश्य है। धैर्यपूर्वक सुनना, साहित्य का रसास्वादन करना, भाषा और साहित्य में रुचि, विचारों और भावों के अभिव्यक्त करना। नेक्स्ट है जिसका जवाब आपका क्या होगा my dear? उत्तर सी, भाषा और साहित्य में रुचि। नेक्स्ट आपका है हिंदी साहित्य इतिहास के संबंध में मॉडर्न लिटरेचर ऑफ हिंदुस्तान किसने लिखी है? गारसा दातासी, सुमित कुमार चटर्जी, धीरेन्द्र वर्मा या जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन। तो इसका सही जवाब उत्तर ए है, गारसा तासी जी ने लिटरेचर ऑफ हिंदुस्तान लिखी है। नेक्स्ट आपका है विरहनी बावड़ी सी भई, ऊंची चढ़ी अपने भवन में टेरत हाय डई, ले अंचरा मुख आंसुअन पोछत उधड़े गात सही। किसकी पंक्ति है? तो किसकी पंक्ति है? झीमा चारणी, मीराबाई, दयाबाई, सरोजीबाई। तो उत्तर आपने देख ही लिया, मीराबाई, उत्तर भी सही है। नेक्स्ट है आपका हिंदी का पहला पत्र है बनारस अखबार, इतिहास, तिमिर नाशक, हरीशचंद्र मैगजीन, उदंत मार्तंड। तो इसका सही जवाब है उदंत मार्तंड हिंदी का पहला पत्र है। नेक्स्ट है सुई का तत्सम रूप है सलाई, सूची, सूची, सुज्जा। तो सुई का जो है वो उत्तर भी आपका सूची है। नेक्स्ट आपका है परिसीमन का विलोम। परिसीमन का विलोम क्या होगा? आसीमन, निर्सीमन, ससीमन या ससीम। तो इसका सही जवाब है my dear ए आसीमन। क्या होगा? आसीमन होगा। नेक्स्ट है आपका धूसर शब्द का पर्याय है गर्दभ, मेघ, अजा, अश्व। तो इसका सही जवाब होगा my dear उत्तर ए, मतलब कि आप लोग देख पा रहे होंगे गर्दभ। नेक्स्ट है आपका भूतों अर्थात जीवों द्वारा होने वाला दुख वाक्य के लिए एक शब्द बताइए। आधि दैहिक, आधि भौतिक, आत्मघाती, आधि वैदिक। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? उत्तर बी आधि भौतिक। नेक्स्ट है my dear आपका ऊँट की चोरी निरहुए, निरहुए का अर्थ है उदंड व्यक्ति की दुष्टता, बड़े काम छुपा कर नहीं किए जा सकते, किसी की वस्तु किसी दूसरे को देना, किसी की वस्तु किसी दूसरे को देना। तो इसका सही जवाब है आपका उत्तर बी बड़े काम छुपा कर नहीं किए जा सकते। नेक्स्ट है आपका, एक मिनट my dear. Next है आपका धर्म पालन करने में बाधा डालने वाले प्रवृत्तियाँ कौन सी हैं? तो आलस की अधिकता, धर्म का ज्ञान न होना, जानकारी की कमी, कमजोर मन, उद्देश्य का निश्चित न होना तथा चंचल मनोवृत्ति का होना। उत्तर डी यही सही होगा आपका। नेक्स्ट है आपका संसार के बड़े बड़े लोगों ने सबसे श्रेष्ठ माना है परोपकार को, सदाचार को, अपने कर्तव्य के, उत्तम चरित्र को। तो इसका सही जवाब होगा उत्तर सी अपने कर्तव्य को। नेक्स्ट है आपका निर्बलता शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय का सही विकल्प है। निर्बलता, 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 निर्बलता। तो इसका सही जवाब होगा आपका उत्तर डी my dear. थोड़ा सा बाहर डॉग कुत्ता भौंक रहा है, उसे भौंकने दीजिए, हम अपना काम कर रहे हैं। कायर की भाववाचक संज्ञा है कायरपन, कायर तत्व, कायरता, अकायरता। तो इसका सही जवाब होगा उत्तर सी कायरता।
नेक्स्ट आप देख पा रहे हैं अपना मतलब निकालने वाले के लिए उचित शब्द है स्वार्थपरक, स्वार्थपरता, कुटिल, स्वार्थी। तो I think आपका ये होना चाहिए उत्तर डी, स्वार्थी। तो ये थे my dear Hindi से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो विगत वर्षों में कई परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा हो। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हमारे वीडियो को लाइक भी करिएगा और शेयर करना भी मत भूलिएगा। बहुत जल्द मिलेंगे आपसे ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए आप हमारे चैनल the Alpha Study के साथ। Thank you and thanks for watching.